Good morning student and welcome to RASA International School. Today is our chapter for class 7, chapter 3rd, Delhi Sultanate and today we have topics to discuss the Sayyid dynasty, the Lodi dynasty from the page number 22 to 23. आज जो हमारा चैप्टर है वो क्लास सेवन के लिए चैप्टर थर्ड दिल्ली Delhi Sultanate और आज हम इस चैप्टर में बात करेंगे सैयद वंश और लोधी वंश के बारे में पेज नंबर 22 से 23। Look at the topic Sayyid dynasty. The Sayyid Sultan ruled the brief period. There was the four Sayyid king. Khizr Khan became the first Sayyid ruler. Sayyid dynasty में चार किंग हुए जिसमें जो खिज्र खान जो था वो फर्स्ट सैयद रूलर था। Now we are going to discuss the Khizr Khan, the first ruler of Sayyid dynasty. The Khizr Khan was the governor of Multan under the Firoz Shah Tughlaq. After the death of Firoz, he supported the son of Firoz in war succession. When Timur attacked India, he joined him. When Timur left India, he appointed Khizr Khan as a governor of Multan, Lahore and Dipalpur. Khizr Khan conquered Delhi in 1414 and started the rule of Sayyid. देखिए खिज्र खान कौन था? वो मुल्तान का गवर्नर था जो कि फिरोज फिरोज शाह तुगलक के अंदर में काम करता था। ठीक है, after the death of Firoz Shah, जब फिरोज शाह की मृत्यु हुई तब उसके बाद क्या हुआ, उसने उसके सन फिरोज को आ, मतलब सक्सेशन किया। जब तैमूर ने भारत में अटैक किया तब उसने क्या किया, खिज्र खान ने उसको ज्वाइन कर लिया। और जब तैमूर ने भारत छोड़ के यहाँ से गया 1398 में उसने जब अटैक किया, जब वो भारत छोड़ के गया तब उसने खिज्र खान को क्या किया, गवर्नर के तौर पे इंडिया में छोड़ गया। तो उसके हिस्से में कौन कौन से एरिया है, मुल्तान, लाहौर एंड दीपालपुर। खिज्र खान, अब जब यहाँ खिज्र खान राजा बना तो खिज्र खान ने क्या किया, कॉन्क्वर्ट किया दिल्ली को। कब, 1414 में, 1414 में खिज्र खान ने दिल्ली को जीता और उसके बाद यहाँ से सैयद डायनेस्टी जो है शुरू हो गई। तो यहाँ से अगर हम बात करते हैं who was the founder of Sayyid dynasty, तो Khizr Khan was the founder of Sayyid dynasty. तो खिज्र खान कौन था, सैयद डायनेस्टी का फाउंडर। अब हम बात करते हैं इसमें मुबारक शाह सैयद, जिसका टाइम पीरियड है 1421 to 1434। Mubarak Shah succeeded his father. He was the main reason could have the revived on the old glory of Sultanate. The nobles, however, were against him. Most of his time was therefore spent the controlling his noble. Mubarak Shah जो था, खिज्र खां के बाद जो था वो मुबारक शाह सैयद डायनेस्टी का अगला किंग बना। उसका पूरा टाइम जो था वो उस चीज़ में रह गया कि मैं किस तरीके से सल्तनत डायनेस्टी की जो एक ग्लोरी थी, जो एक एक जीत थी, वो मैं वापस लेकर आऊँ। और जितने भी वो जो नोबल होते थे उस टाइम पे, फोर्टी नोबल्स, मतलब ये लोग डिसाइड करते थे कि किंग कौन बनेगा। पूरा कंट्रोल उनको करने में इसने अपना टाइम निकाल दिया। मतलब पहले ये होता था कि जो फोर्टी नोबल्स होते थे अफगानिस्तान के अंदर, उन लोगों ने जो बोल दिया वही किंग बनता था। तो ये ये चाहता था कि फोर्टी नोबल्स पे मेरा कंट्रोल रहे और इसने अपना ज़्यादा से ज़्यादा टाइम उनको कंट्रोल करने में निकाल दिया। और उसके बाद बात करते हैं मोहम्मद शाह सैयद, जिसका टाइम पीरियड है 1434 टू 1443।
Muhammad Shah was Mubarak Shah nephew. During the reigns nobles became very powerful. अब अब मोहम्मद शाह कौन था? मुबारक शाह का नेफ्यू था, ठीक है। During this reign noble became very powerful, और इसके टाइम पे जो नोबल्स थे, जो फोर्टी नोबल्स थे, वो बहुत ज़्यादा पावरफुल रहे। अब हम इसके बात करते हैं फोर्थ अलाउद्दीन आलम शाह सैयद, जिसका टाइम पीरियड है 1443 टू 1400 1455। Alam Shah was the next ruler. He lost Delhi to Bahlol Lodi in 1451। अब आलम शाह कौन था? वो एक लास्ट रूलर था सैयद डायनेस्टी का, जिसकी बहलोल लोदी से उसने 1451 में आ, मतलब दिल्ली को हार गया। With this brief rule of Sayyid king came into an end. और ये छोटा सा जो इनका एक टाइम पीरियड था फोर्टीन, फोर्टीन से लेकर 1451 तक, इस टाइम पीरियड में जो उसके एक लास्ट रूलर थे अलाउद्दीन शाह आलम, जो कि लोधी डायनेस्टी से हार गए, बहलोल लोधी से हार गए। और इनके हारने के बाद अब क्या हुआ, इंडिया में जो है अब लोधी डायनेस्टी जो है एक्सिस्ट मतलब आ गई। Lodi dynasty. The Lodi dynasty was a greater achievement than the Tughlaq and Sayyid. However, its history of full of conflict. Up till now, all the ruler of Sultanate were Turkish origin. The Lodis, however, were Afghan. Alam Shah and the last Sayyid ruler voluntarily abdicate the throne in favor of Bahlol Lodi. देखिए अभी तक जितने भी यहाँ पे जो सुल्तान थे, जो सल्तनत थे, वो टर्किश हुआ करते थे, लेकिन ये पहले ऐसे थे जो अफगान थे, जो लोधी जो थे डायनेस्टी जो अफगान थे। अब बहलोल लोधी ने किसको हराया? अलाउद्दीन शाह अलाउद्दीन आलम शाह सैयद को हराकर उसने क्या किया, लोधी डायनेस्टी की उसने यहाँ पर फाउंडेट फाउंडेशन रखी। सो Bahlol Lodi 1451 to 1489। The first Lodi Lodi ruler was Bahlol Lodi. He tried to consolidate the fragment Sultanate. He removed the rebellious governor and appointed loyal Afghan noble governor of important province. जब लोधी डायनेस्टी मतलब पावरफुल पावर में आई 1451 में, Bahlol Lodi became the powerful ruler of Lodi dynasty and became the founder of Lodi dynasty. जब वो लोधी डायनेस्टी का जो है मतलब जो वंश की जो नींव रखने वाला बन गया और पहला रूलर बना, सबसे पहले उसने क्या किया, जितने भी रिबेलियंस मतलब गवर्नर थे, जितने भी उससे बगावत करने वाले गवर्नर थे, उनको निकाल के उसने क्या किया, अफगानिस्तान के लॉयल गवर्नर थे जो कि मतलब जो बिल्कुल एक उसके वफादार हैं, उनको ही रखा। At the time of death Sultanate stretch from the Punjab to Bihar. और जब उसकी मौत हुई तो उसका उसका जो पूरा एरिया था वो वो पंजाब से बिहार तक पहुंच चुका था। Second Sikandar Lodi. The most powerful Lodi ruler was Bahlol son Sikandar Lodi annexed the Jaunpur Bihar, sign a treaty of friendship with the ruler of Bengal. अब जो बहलोल लोधी के बाद जो एक रूलर आया वो बहुत पावरफुल रूलर था सिकंदर लोधी। उसने क्या किया, उसने अपने जो अपने मतलब स्टेट को थी वो जौनपुर बिहार तक वो ले गया और उसने जो बंगाल से थी उसने फ्रेंडशिप वाली ट्रीटी करी। He also initiated the many public welfare measure. For example, agriculture was improved and effort were made to keep the price of essential commodities low. He established the city of Agra and made it the capital. उसने अपने राज में क्या किया, एग्रीकल्चर को बहुत ज़्यादा आगे बढ़ाया और जितनी भी जो प्राइस थे, जो बढ़ती हुई प्राइस थे, उसके प्राइस को उसने बिल्कुल बैलेंस किया। और सबसे बड़ी बात, सिकंदर लोदी ने जो है आगरा की नींव रखी, मतलब जो आगरा सिटी जो है वो किसने बनाया? आगरा सिटी जो है वो सिकंदर लोदी ने बनाया। किसने बनाया? आगरा सिटी जो है वो सिकंदर लोदी ने बनाया। Who was the founder of Agra? तो आगरा का जो फाउंडर है वो है सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी। अब सिकंदर लोदी क्या था? Most powerful ruler of Lodi dynasty, जिसने क्या किया? प्राइस के रेट को बैलेंस किया और उसके बाद उसने क्या किया? द फाउंडर ऑफ आगरा, मतलब आगरा का फाउंडर था वो। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं इसमें Ibrahim Lodi, the last ruler of Lodi dynasty. इसका टाइम पीरियड 1517 टू 1526। Ibrahim Lodi succeed Sikandar Lodi and Afghan noble rebelled against him. जैसे ही सिकंदर लोदी के बाद इब्राहिम लोदी पावर में आया तो क्या हो गया, जितने भी अफगान नोबल थे, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जो 40 नोबल्स थे, मतलब 40 लोग होते थे जिनको नोबल्स बोला जाता था, जो बहुत समझदार और पढ़े लिखे होते थे, वो डिसाइड करते थे कि किंग कौन बनेगा, ठीक है, वो जो है उसके अगेंस्ट हो गए, ठीक है। However the defeat them prevent such as revolt in future. Ibrahim Lodi replace senior nobles and governor who exercise a great deal of power by younger man. अब यहाँ पर जो इब्राहिम लोदी थे उन्होंने क्या किया, Ibrahim Lodi replace senior noble, मतलब उन्होंने सीनियर नोबल को रिप्लेस किया और मतलब जो कि यंग थे, तो, तो उनके पास एक्सपीरियंस थोड़ा सा कम था, उनको हटा के इब्राहिम लोदी ने क्या किया, इब्राहिम लोदी ने सीनियर को लगाया। These noble conspired with Babur who overthrew Ibrahim Lodi 1526 and first battle of Panipat. जब इन यंग जब इन यंग को हटाया गया और उनकी जगह सीनियर को रखा गया, तो जो यंग जो ये नोबल्स थे वो जाके बाबर से मिल गए और बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया। तो मैं आपको बता दूं 1526 में क्या हुआ, बाबर से मतलब जो बाबर बाबर था उसकी जो लड़ाई हुई वो किससे हुई, वो इब्राहिम लोदी से हुई। किससे हुई? इब्राहिम लोदी से वॉर हुई और इब्राहिम लोदी क्या हो गया, डिफीट हो गया, बाबर जीत गया। और 1526 में यानी 1526 में फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में बाबर पूरी तरीके से मुग़ल यहाँ पर जो जो डायनेस्टी है वो स्टैब्लिश हो गई। तो मुग़ल डायनेस्टी यहाँ पर कब आई? मुग़ल डायनेस्टी यहाँ पर आई 1526 में after the battle of Panipat. और पानीपत की फर्स्ट बैटल किसके, पानीपत की फर्स्ट बैटल किसके साथ हुई? The first battle of Panipat. First battle of Panipat किसके बीच लड़ी गई? इब्राहिम लोदी और बाबर में। उसमें डिफीट कौन हुआ? The Babur defeat Ibrahim Lodi, है ना। And after that Babur became the powerful ruler of India and Mughal dynasty. मतलब यहाँ पर मुगल डायनेस्टी का वो पूरी तरीके से एस्टैब्लिश हो गया। तो अगले टॉपिक में हम पढ़ेंगे Mughal dynasty. I hope you like this video. We will upload some more new topic of this chapter. Till then, stay safe and goodbye.